अभी हम लोग class 11 math का example नंबर 7 देखने वाले हैं, सेट चैप्टर का पहला चैप्टर का, ठीक है। देखा जाए इसमें A B C D E करके पांच गो सेट दिया हुआ है और इसमें बोल रहा है क्या कि कौन सा जो सेट है, कौन कौन सा सेट ऐसा है जो कि इक्वल है अपने आप में, इक्वल सेट्स है, वो हमको पहचानना है और उसका कारण भी बताना है कि क्यों इक्वल है, ठीक है। तो देखा जाए जरा सा, सबसे पहला जो सेट है वो एक ऐसा सेट है जिसमें कि एक ही नंबर है मेरा क्या, ज़ीरो। अच्छा ठीक है, ये है। बाद बाकी और किसी से मैच करता है कि नहीं देखते हैं जरा सा। अच्छा ठीक, ये उसके बाद बाद बाकी ये जो बी नंबर है, ये बी नंबर में देखो तो आप बी क्या बोल रहा है कि x जो है सच that x का मान क्या होना चाहिए, पंद्रह से ज़्यादा, पंद्रह से ज़्यादा, और x जो है वो क्या होना चाहिए, पाँच से छोटा होना चाहिए। अरे भाई जब पंद्रह से बड़ा होगा x तो पाँच, पाँच से छोटा कैसे होगा, जब पंद्रह से बड़ा होगा तो पाँच से फिर छोटा तो पॉसिबल है ही नहीं, तो यानी कि ऐसा तो कोई नंबर हो नहीं सकता है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो इसका मतलब ये जो है ये मेरा क्या है, एक तरह से नल सेट है, खाली रह जाएगा बेचारा ये। तो ये नल सेट है और ये यहाँ पर एक ऐसा सेट है जिसमें जीरो है, तो ये इसको नल सेट आप नहीं बोलोगे, ये और ये इसको सेम आप नहीं बोल सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों एक जैसा नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं। अच्छा ठीक, आगे देखा जाए आप, x is such that x जो है minus five is equal to zero, तो यहाँ से इक्वेशन अगर इसको सॉल्व करें तो ये क्या बता रहा है कि x minus five is x minus five is equal to zero, therefore x is equal to क्या आया, फाइव है, ठीक है, रहने देते हैं, देखते हैं कहाँ क्या होता है। डी नंबर का देखा जाए जरा सा तो इस पर ध्यान देते हैं, ये क्या लिखा हुआ है, डी नंबर को जरा सा देखे गौर से, x square is equal to पच्चीस, इसीलिए x बराबर क्या, रूट अंडर ट्वेंटी फाइव, तो x बराबर क्या हो जाएगा ये पाँच। अरे तो तुमको क्या लगेगा देखने में कि ये जो डी नंबर है इसका आंसर x बराबर फाइव है, अच्छा और इसमें भी x बराबर क्या फाइव है, यानी कि ये जो नंबर था सी नंबर, इसमें एक ऐसा सेट था क्या ये फाइव, तो यहाँ भी आप कहोगे फाइव, तो डी और सी आंसर हो जाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि जब आप रूट सॉल्व करते हो तो एक होता है प्लस फाइव और एक होता है क्या माइनस फाइव, गौर से करो तो एक प्लस फाइव और क्या माइनस फाइव, तो ये जो सेट बनेगा मेरा डी का वो होगा फाइव कॉमा माइनस फाइव, तो ये भी इसके साथ मैच नहीं किया, ठीक है। सी नंबर तो ये था। अब देखते हैं लास्ट बेचारा है ई, तो जरूर इक्वल सेट है तो ये ई ही मेरा किसी न किसी से मैच करेगा, क्योंकि बाद बाकी सब तो कोई किसी से मैच किया नहीं। तो ई नंबर देखो तो आप क्या बोल रहे हैं, x is such that x क्या है, is an integral positive root of the equation इतना। तो इस इक्वेशन का जरा सा सॉल्व करते हैं और उसका जो पॉजिटिव वैल्यू आएगा उस वही हमारा सेट में योगदान देगा। तो देखा जाए जरा सा तो चूंकि x square minus two x minus पंद्रह बराबर क्या है ज़ीरो, तो यहाँ पे इसको जब सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस इसको क्या लिख सकते हैं, माइनस इसको लिख सकते हैं फाइव एक्स और प्लस क्या लिख सकते हैं प्लस थ्री एक्स माइनस पंद्रह इज इक्वल टू क्या ज़ीरो। तो आप देखो तो पाँच तिया क्या हो गया पंद्रह हो गया, ठीक। अच्छा उसके बाद Minus five x plus three x मिला करके ये माइनस टू एक्स भी हो गया, यानी कि सही सही तोड़ा है हमने। अब देखा जाए तो इसमें से इसमें से एक्स कॉमन ले लेंगे तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस क्या? फाइव। ये सब तो आप खुद ही सॉल्व कर सकते हो ना। तब यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ क्या कॉमन ले, जरा सा देखा जाए, यहाँ पर क्या आते हैं, तीन है, तीन को अगर कॉमन लेते हैं, ठीक है, तो प्लस थ्री को अगर कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, एक्स माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाँच ना, तीन पच्चे पंद्रह बराबर ये क्या, जीरो। तो ये हो गया एक्स प्लस थ्री इंटू क्या, एक्स माइनस फाइव बराबर जीरो। तो इसमें एक्स का एक वैल्यू आया कितना, इसको जब बराबर रखेंगे, जब हम लोग x plus three is equal to zero करेंगे तो x बराबर आएगा माइनस तीन, एंड अगर x minus five is equal to zero करेंगे तो x बराबर क्या आ जाएगा, फाइव। तो हमको पॉजिटिव वाला ही लेना है, निगेटिव वाला को नहीं लेना है। तो सेट हमारा यहाँ पे क्या बना, फाइव। अरे ये किसी के साथ मैच किया, किसके साथ मैच किया भाई, सी नंबर के साथ मैच किया। सी का जो सेट बना था वो भी क्या था, फाइव ही था ना। सी का जो सेट था वो भी क्या था, फाइव था। और ई जो है इसका भी सेट मेरा क्या बना, फाइव ही बना, पॉजिटिव वाला। तो ये और ये, यानी कि सी और ई दोनों इक्वल सेट है, यानी कि एक ही जैसा है। स्क्रीनशॉट ले लो इसको, समझ में आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। और जाते जाते प्लेलिस्ट जरूर देख लेना, साथ ही साथ आप मैथ के साथ साथ फिजिक्स का भी सारा चीज़ का, केमिस्ट्री का, सब कुछ का सॉल्यूशन आप हमारे चैनल से पा सकते हो। Bye bye, best of luck.